नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल YouTube channel Bharat Ek Soch और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं uttar pradesh की राजनीति को लेकर, जहां पर दो धुरंधर आमने सामने हैं uttar pradesh की राजनीति में। एक है samajwadi party से शिवपाल सिंह यादव, दूसरे uttar pradesh के डेप्यूटी सीएम Keshav Prasad Maurya. क्या हुआ है वो एक एक करके हम आपको बताएंगे। पहले आप देखिए, sirathu पर फिर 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 घिर गए केशव, शिवपाल ने लपेट लिया। कैसे लपेटा और क्या कुछ कहा था keshav maurya ने, वो हम आपको बताने जा रहे हैं। दरअसल सबसे पहले आपको बताते हैं कि खबर क्या है और वीडियो की शुरुआत करते हैं। खबर क्या है, डेप्यूटी सीएम Keshav Prasad Maurya ने ज्योतिषी को दिखाई akhilesh yadav की कुंडली, किया बड़ा दावा। क्या दावा किया है वो हम आपको बताने जा रहे हैं। डेप्यूटी सीएम Keshav Prasad Maurya जिन्होंने यह दावा किया है कि akhilesh yadav पर निशाना साधा और उनका सत्ता में आने का कोई भविष्य नहीं है, वो पहले विपक्ष की भूमिका निभाना सीखें। ये बात Keshav Prasad Maurya जिन्होंने कही है, akhilesh yadav पर निशाना साधा, samajwadi party पर निशाना साधा। अब इसके बाद क्या हुआ वो हम आपको बताते हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म दोस्तों राजनीतिक अखाड़ा बना हुआ है। कोई भी एक बयान निकलकर सामने आता है, उसके बाद आप एक्स पर चले जाइए और जो कि पहले TWITTER था उस पर चले जाइए और उस पर उसकी प्रतिक्रिया देख लीजिए। सामने कौन-कौन आ गया इसके बाद, इस बयान के बाद शिवपाल सिंह यादव और Keshav Prasad Maurya आमने सामने आ गए। शिवपाल सिंह यादव ने क्या कहा, जब यहां पर Keshav Prasad Maurya ने यहां पर आ, अपना बयान दिया और कहा कि मेरे पास एक ज्योतिष है, उनकी कुंडली दिखवा ली है, वो कभी सत्ता में वापसी नहीं कर सकते, पहले विपक्ष की भूमिका अच्छे से निभाएं। ये बयान भी हम आपको सुनाएंगे, धैर्य रखिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन शिवपाल सिंह यादव ने क्या कहा है वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले Keshav Prasad Maurya का ये बयान सुनिए जो उन्होंने कहा है, वो सुनवाते हैं आपको दोस्तों।
श्री akhilesh yadav जी या उनके पार्टी का या उनके परिवार का uttar pradesh में सत्ता में आने का भविष्य नहीं है। मुझे कई ज्योतिषियों ने बताया ये बात, इसलिए उन, उनके लिए कोई अच्छा अवसर नहीं है। थोड़ा विपक्ष की भूमिका पहले निभाना सीख ले, फिर सत्ता के बारे में सोचें।
तो सुना आपने क्या कुछ कहा यहाँ पर Keshav Prasad Maurya ने, एक बार फिर से सुनवाते हैं आपको।
श्री akhilesh yadav जी या उनके पार्टी का या उनके परिवार का uttar pradesh में सत्ता में आने का भविष्य नहीं है। मुझे कई ज्योतिषियों ने बताया ये बात, इसलिए उन, उनके लिए कोई अच्छा अवसर नहीं है। थोड़ा विपक्ष की भूमिका पहले निभाना सीख ले, फिर सत्ता के बारे में सोचें।
तो Keshav Prasad Maurya के पास एक ज्योतिष है और कई ज्योतिष हैं, एक ज्योतिष नहीं कई ज्योतिष हैं जिसकी, जिनके पास वो जाते हैं और अलग-अलग राजनीतिक दलों के नेताओं की कुंडलियां दिखाते हैं। ऐसा उनके बयान से लग रहा है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये उनके बयान से लग रहा है। वो कह रहे हैं कि हमने कई ज्योतिषों से पूछा है और, आ, एक तरह से कुंडली दिखाई है akhilesh yadav की और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि वो दोबारा सत्ता में नहीं आ सकते। इस पर shivpal yadav ने क्या कहा है, बड़ा इंटरेस्टिंग है, देखिएगा, बड़ा रोचक है। उन्होंने क्या लिखा, शायद माननीय, देखिएगा ये बड़ी अच्छी चीज उन्होंने लिखी है, ये मैं आपको बताने जा रहा हूं। और उस पर उन्होंने क्या लिखा है, शायद माननीय उप मुख्यमंत्री महोदय उस ज्योतिष की चर्चा कर रहे हैं जिसे विद्वान ज्योतिष ने, जिस विद्वान ज्योतिष ने Sirathu विधानसभा सीट से उनकी प्रचंड जीत की भविष्यवाणी की थी। तो एक तरह से चुटकी लेते हुए दिखाई दे रहे हैं यहां पर शिवपाल सिंह यादव। क्या लिखा है, शायद माननीय उप मुख्यमंत्री महोदय उस ज्योतिष की चर्चा कर रहे हैं जिस विद्वान ज्योतिष ने Sirathu विधानसभा सीट से उनकी प्रचंड जीत की भविष्यवाणी की थी। दरअसल दोस्तों है क्या कि Sirathu विधानसभा सीट में चुनाव लड़ा था Keshav Prasad Maurya ने और वो चुनाव हार गए। 2022 का विधानसभा चुनाव जो कि वो हार गए और उसके बाद से जब जब Keshav Prasad Maurya कोई भी बयान देते हैं उस पर विपक्षियों को, यहां पर samajwadi party को या फिर congress पार्टी को एक मौका मिल जाता है उन पर हमला करने का, और वही चुटकी लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। जिस ज्योतिष की, जिस ज्योतिष की यहां पर बात कर रहे हैं, देखिए सुनिएगा,
श्री akhilesh yadav जी या उनके पार्टी का या उनके परिवार का uttar pradesh में सत्ता में आने का भविष्य नहीं है। मुझे कई ज्योतिषियों ने बताया ये बात, इसलिए उन, उनके लिए कोई अच्छा अवसर नहीं है। थोड़ा विपक्ष की भूमिका पहले निभा।
सुना आपने क्या कहा उन्होंने, थोड़ा विपक्ष की भूमिका निकाले निभा ले और akhilesh yadav उनके परिवार का, उनका सत्ता में आने का कोई योग नहीं है, उन्होंने ज्योतिष को दिखा रखा है और उसी पर चुटकी ली है शिवपाल सिंह यादव ने। ये उनका TWITTER हैंडल अकाउंट है, आप देख सकते हैं। माननीय उप मुख्यमंत्री महोदय उस ज्योतिष की चर्चा कर रहे हैं जिस विद्वान ज्योतिष ने Sirathu विधानसभा सीट से उनको प्रचंड जीत की भविष्यवाणी की थी। तो उस समय हुआ क्या था वो हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर उस समय हुआ क्या था, वो आप जल्दी से समझने की कोशिश कीजिए। Sirathu में पल्लवी पटेल ने जीती थी और डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya को 7,337 वोटों से हराया था। ये हम Sirathu की बात आपको बता रहे हैं, याद दिला रहे हैं कि आखिर वहां पर हुआ क्या कुछ था। टिकट मिला था यहाँ पर पल्लवी पटेल और उसके बाद उन्होंने 7,337 वोट से हराया था। Sirathu विधानसभा सीट से भाजपा की टिकट पर दांव आजमा रहे Keshav Prasad Maurya सपा प्रत्याशी पल्लवी पटेल से हार गए। सपा की पल्लवी पटेल ने केशव प्रसाद को 7,337 वोटों से हरा दिया था। यहां पर 1,05,568 वोट मिले थे यहां पर पल्लवी पटेल को, जबकि Keshav Prasad Maurya जो कि 98,727 वोटों पर सिमट गए थे और उनको संतोष करना पड़ा था। इसके बाद तीसरे नंबर की अगर हम बात करें तो बीएसपी के मुंसाब अली को एक हजार चौंतीस, दस हजार चौंतीस, माफ कीजिएगा, दस हजार चौंतीस वोट मिले थे। ये पल्लवी पटेल जिन्होंने हराया था Sirathu में आ, Keshav Prasad Maurya को। इसके बाद Keshav Prasad Maurya काफी दिनों बाद मीडिया के सामने आए और उन्होंने एक बयान दिया, वो भी हम आपको बताते हैं आखिर उन्होंने क्या बताया कि उनकी हार कैसे हुई और क्यों हुई। उन्होंने अंग्रेजी अखबार है दी इंडियन एक्सप्रेस को एक इंटरव्यू दिया था, सुनिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है, रोचक है। यूपी के डेप्यूटी सीएम Keshav Prasad Maurya ने कहा, पार्टी का नेतृत्व कर रहे नेता चुनाव एक सीट पर नहीं लड़ते हैं। ये Keshav Prasad Maurya ने कहा था। uttar pradesh में हम 403 सीटों पर लड़ रहे थे, अपनी विधानसभा के लिए मुझे बड़ी मुश्किल से 15 दिन ही मिल पाए। ये उन्होंने सफाई दी कि वो हारे क्यों थे। ये इंडियन एक्सप्रेस को उन्होंने दिया था, इंडियन एक्सप्रेस को इंटरव्यू दिया था। अब आप चाहे मंत्री हो या प्रदेश के नेता, मतदाता को इससे क्या मतलब, वो इसकी परवाह नहीं करता है। वो सिर्फ ये सोचता है कि ये केशव जी हैं, ये हमारे साथ उठते बैठते हैं, आज इनके पास हमसे वोट मांगने की भी फुर्सत नहीं है। 15 दिन में आप पूरी विधानसभा कवर नहीं कर सकते। और Sirathu में यही हुआ, ये उन्होंने इंटरव्यू दिया था। उन्होंने कहा कि भाई मेरे पास समय नहीं था, 403 विधानसभा पे लड़ रहे थे, अपनी सीट के लिए समय नहीं था, 15 दिन मिले थे, कहाँ घूम लेते हैं। तो दोस्तों ये पूरी कहानी है जिसपे हम आपको बता रहे हैं। Sirathu पर फिर घिर गए Keshav Prasad Maurya, shivpal yadav ने चुटकी ली है। अगर इस खबर से रिलेटेड आप भी कुछ बताना चाहते हैं, अपनी राय देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आपका अपना चैनल Bharat Ek Soch जरूर देखते रहिएगा। नमस्कार दोस्तों।